जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with doctor Arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं।
इसमें जो आज हमारे भारत में मुसलमान हैं उनको कोई नुकसान नहीं, वो है, वो रहना चाहते हैं रहे, पूर्वजों के पास वापस आना चाहते हैं आए, उनके मन पर है। हिंदुओं में ये आग्रह है नहीं, इस्लाम को कोई खतरा नहीं है। हाँ, हम बढ़े, हम एक समय राजा थे, हम फिर से राजा बनना, ये छोड़ना।
के मुसलमान सुप्रीमेसी की बात नहीं करते, भारत के मुसलमान इक्वल सिटीजनशिप की बात करते हैं, इक्वालिटी की बात करते हैं। मगर rss जो आर्यन सुप्रीमेसी और एक ये तो एक उनका जो स्टेटमेंट है, कास्टिस्ट, एक अपर कास्ट के आदमी का स्टेटमेंट है कि वो तो रूलर और रूल्ड की बात कर रहे हैं।
उनके मशवरे का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद उनका बहुत। अपनी अपनी सोच है, अपनी विचारधारा है, उन्हें कहने का, अपनी राय रखने का अधिकार है संविधान के अधिकार से। मैं 27 महीने मैं, मेरी पत्नी, मेरा बच्चा एक आइसोलेटेड सेल में कैद रहे हैं, जहां दाल का पानी और सड़ी रोटी खाने को मिलती थी। आवाज़ कहाँ से रह जाएगी? हौसला बाकी है। पहले भी मैंने कहा था जिंदा हूँ, और जिंदा हूँ तो जिंदा हूँ। जाहिर है मैं सपा का फाउंडर मेंबर हूँ और अकेला जिंदा हूँ। हाँ?
आपको लगता है, आपको लगता है
अरे मियाँ, मेरे बच्चों, बंबई वालों, हिट हो गई फिल्म, खूब चलेगी, खूब कमाएंगे पैसा। ख्वाब देखना अच्छी बात है, जो ख्वाब नहीं देखते वो कुछ नहीं कर सकते।
अगर चुनाव जीतने के लिए, राजनीति करने के लिए आप बार-बार हिंदू मुसलमान करते रहोगे, यही फसाद, यही झगड़े करते रहेंगे, तो देश फिर एक बार टूट जाएगा, फिर एक बार विभाजन की स्थिति पैदा होगी। लोगों के मन में डर पैदा करके आप ज़्यादा दिन राजनीति नहीं कर सकते। अगर ये हमारे मार्गदर्शक नेता mohan bhagwat जी ने बात सामने रखी है तो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने भी उसके ऊपर गौर करना चाहिए।
दिल्ली में फोन छीनने वाले अनीश ने दिल्ली पुलिस के एएसआई शंभू दयाल को कई बार चाकू घोंप कर मार डाला। कई खबरिया वेबसाइटों और न्यूज चैनलों ने उसे मोहम्मद अनीश बताया। इस खबर को टीएन नवभारत, एनडीटीवी, आज तक, सुदर्शन न्यूज टीवी ने हिंदू मुसलमान वाला रंग देते हुए पुलिस वाले पर हमला करने वाले शख्स का नाम मोहम्मद अनीस बताया, जबकि आरोपी अनीश राजपुत्र प्रहलाद राज हैं। लेकिन इसके बावजूद कई न्यूज चैनल्स ने इसी बहाने कम्युनल नफरत फैलाने का सियासी तमाशा किया। फिर दिल्ली पुलिस ने कहा कि उसका नाम अनीश राज है, उसके पिता का नाम प्रहलाद राज है और मामला हिंदू मुसलमान वाला नहीं है। अब न्यूज चैनल्स और वो लोग बिना अपनी गलती माने ट्वीट डिलीट करते फिर रहे हैं। दोस्तों, अभी मुल्क की मेजॉरिटी वाली कम्युनिटी को भले महसूस नहीं हो रहा हो और शायद इस सियासी तमाशे में मजा भी आ रहा हो क्योंकि मुसलमान इसका शिकार हो रहे हैं, लेकिन एक वक्त आएगा जब पूरा भारत इस नफरती खेल का असर झेलेगा। सोचिए, खुलेआम नेशनल टीवी पर मुस्लिम कम्युनिटी के खिलाफ नफरत फैलाई जाती रही है। कुछ खुद को पत्रकार कहने वाले नफरती चिंटुओं ने कातिल को जिहादी तक बता दिया। जब दिल्ली पुलिस ने इसका खंडन किया तो कई नफरती चिंटुओं ने ट्वीट डिलीट कर दिया। अब सवाल यह उठता है कि क्या दिल्ली पुलिस को इन नफरती चिंटुओं के खिलाफ कार्रवाई नहीं करनी चाहिए? लेकिन क्या किया जाए, आकाओं के हुक्म को नजरअंदाज करना अब मुश्किल है। कुल मिलाकर जहर घुल गया है और उसके नतीजे भी आने लगे हैं। शर्म की बात है कि लुटेरे कातिल ने दिल्ली पुलिस के जवान का कत्ल कर दिया और उसके बाद भी मीडिया की नीचता देखें। हत्यारे लुटेरे का नाम जानबूझकर मुस्लिम बताकर दूसरा एंगल दिया गया, जबकि वो हिंदू था। जानबूझकर इसीलिए क्योंकि दिल्ली पुलिस की तरफ से सफाई के बावजूद गलती नहीं मानी गई। नफरत फैलाने वाले भेड़िए कुछ नहीं देखते हैं। ये है modi का न्यू इंडिया, जहां खुलेआम एक चैनल पर झूठ और नफरत सप्लाई करी जा रही है, वो भी एक पूरी कम्युनिटी के खिलाफ। क्रिमिनल अनीश राज के आगे मोहम्मद अपनी तरफ से लगा दिया गया ताकि नफरती तमाशा फैलाया जा सके। पुलिस और मुल्क के बाकी इंस्टीट्यूशंस खामोशी से तमाशा देखते रहे। वहीं दिल्ली पुलिस ने भी ट्वीट करके खाना पूर्ति कर दी क्योंकि उनके आकाओं को इसी में खुशी मिलेगी और जो कानून इंसाफ की कस्में खाई थी वो वो भूल गए। वहीं दूसरी तरफ आईटी सेल के दिहाड़ी बेहद ही गिरे हुए लोग हैं। इनका काम सिर्फ और सिर्फ मुल्क में दिन रात झूठ और नफरत फैलाना है। राहुल गांधी की एक तस्वीर जिसमें वो काजू बादाम खा रहे हैं, उसे फोटोशॉप करके गोश्त और शराब रख दी गई, फिर उस तस्वीर को वायरल कर दिया गया। वही बात अगर भारत की कैपिटल दिल्ली में लॉ एंड ऑर्डर की करें तो दिल्ली की पुलिस का कितना बुरा हाल है ये नए साल के पहले दिन लोगों ने देख ही लिया था। एक लड़की को 14 किलोमीटर घसीट कर मार डाला गया। अब दिल्ली पुलिस के एक एएसआई की जान चली गई, गुंडे ने मार डाला। सोचिए, बीच सड़क पर खुलेआम क्रिमिनल्स पुलिस पर हमला कर रहे हैं तो आम लोगों का क्या हाल होगा।
दोस्तों, कैपिटल दिल्ली का ये हाल है कि लेडी कैब ड्राइवर को इतनी बेरहमी से पीटा कि उसके जिस्म पर दस टाके आए हैं और ये सब बीच सड़क पर होता रहा। न पुलिस ने मदद करी, न रास्ते पर मौजूद लोगों ने। उसके पैसे छीने, बियर की बोतल मारी, जब बचने के लिए वो चिल्लाई तो लात घूसों से पीटा। खुलेआम दरिंदगी होती रही, लेकिन कोई सुध लेने नहीं आया। वहीं दिल्ली से लगे yogi के उत्तर प्रदेश का हाल ये है कि उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में एक आर्मी मेजर की कार जलाकर खाक कर दी गई, क्योंकि मेजर ने अपने घर के बगल में तेज आवाज में बज रहे डीजे की आवाज को कम करने को बोल दिया था। बस फिर क्या था, गुंडों को गुस्सा आ गया, जीप में आग लगा दी। मीडिया उत्तर प्रदेश की bjp सरकार से इस पर सवाल नहीं पूछ रहा है। सोचिए, ये यूपी की राजधानी लखनऊ का हाल है तो स्टेट के दूसरे शहरों का क्या हाल होगा। यही है नया भारत। दोस्तों, 2014 से पहले यानी यूपीए की सरकार के दौरान जितने पत्रकार सरकार से सवाल कर रहे थे, यहां तक कि ऑपोजिशन के सवाल भी और झूठे इल्जामों को सपोर्ट दे रहे थे, उन्हें सरकार ने देशद्रोही नहीं कहा। आम सहमति थी कि पत्रकार जनता की आवाज होता है और ऑपोजिशन भी, इसीलिए दोनों के सुर कभी भी मिल सकते हैं। आज न्यू इंडिया में सरकार का हर क्रिटिक और सरकार से सवाल करने वाला देशद्रोही है। वैसे दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि international organisation human rights watch ने अपनी ताजा ग्लोबल रिपोर्ट में कहा है कि भारत की modi सरकार ने एक्टिविस्ट ग्रुप्स और मीडिया पर हमले तेज कर दिए हैं। ह्यूमन राइट्स वॉच ने 100 से ज्यादा मुल्कों में ह्यूमन राइट्स के हालात को लेकर अपनी ग्लोबल रिपोर्ट जारी करी है। 712 पन्नों की इस रिपोर्ट में कहा गया है कि हिंदू राष्ट्रवादी भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने मुसलमान और दूसरी माइनॉरिटी कम्युनिटीज को दबाने के लिए एब्यूसिव और डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसीज अपनाई हैं। दोस्तों, ये रिपोर्ट कहती है कि पूरे भारत में एक्टिविस्ट, पत्रकारों और सरकार के क्रिटिक्स को सियासी वजहों से आपराधिक मामलों में गिरफ्तार किया जा रहा है। इसमें आतंकवाद से जुड़े मामले भी हैं। एडमिनिस्ट्रेशन, इनकम टैक्स के छापों, फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज के इल्जामों और फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के जरिए ह्यूमन राइट्स के लिए काम करने वालों को परेशान कर रही है। रिपोर्ट के मुताबिक bjp की हुकूमत वाली स्टेट में एडमिनिस्ट्रेशन ने मुसलमानों के घरों और प्रॉपर्टीज तोड़ी है और ये कदम बिना कानूनी लीगैलिटी और प्रोसेस के तहत उठाया गया है और ऐसा प्रोटेस्ट या सो कॉल्ड अपराधों की सजा के तौर पर किया गया है। दोस्तों, ह्यूमन राइट्स वॉच की साउथ एशिया की डायरेक्टर मीनाक्षी गांगुली ने कहा है कि bjp सरकार का हिंदू मेजॉरिटेरियन आइडियोलॉजी को बढ़ावा देने से एडमिनिस्ट्रेशन और उनके सपोर्टर्स माइनॉरिटी कम्युनिटी के खिलाफ वायलेंस से भरी कार्रवाई कर रहे हैं, जबकि ऑफिसर्स को bjp सरकार के क्रिटिक्स को जेल भेजने के बजाय टॉर्चर करने वाली पार्टी के मेंबर्स और सपोर्टर्स पर लगाम लगानी चाहिए थी।
दोस्तों, इस रिपोर्ट के मुताबिक भारत में ईसाइयों को निशाना बनाने के लिए जबरन धर्म बदलने को रोकने को लेकर कानून बनाए गए हैं। इसमें बिल्किस बानो के मामले का भी जिक्र है। बताया गया है कि 2002 के दंगों के दौरान एक प्रेग्नेंट मुसलमान औरत के गैंग रेप के मामले में 11 हिंदुओं को सजा पूरी होने से पहले ही रिहा कर दिया गया। उन्हें उम्र कैद की सजा मिली थी। साथ ही इस रिपोर्ट में लिखा गया है कि जम्मू कश्मीर का स्पेशल दर्जा हटाने और उसे दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांटने के तीन सालों बाद भी एक्सप्रेशन की आजादी, पीसफुल सभाओं और दूसरे राइट्स पर बैन लगाए गए हैं। इस रिपोर्ट में सुप्रीम कोर्ट के टू फिंगर टेस्ट या वर्जिनिटी टेस्ट पर बैन लगाने के फैसले का भी जिक्र किया गया है। खैर, शिवसेना उद्धव गुट के नेता संजय राउत ने कहा है कि चुनाव जीतने के लिए बार-बार हिंदू मुसलमान करते रहोगे तो फिर से देश का बंटवारा हो जाएगा। और दोस्तों, इन तमाम नफरती सियासी तमाशे के बीच rss के चीफ mohan bhagwat ने कहा कि मुसलमानों को भारत में डरने की जरूरत नहीं है, लेकिन उन्हें अपने उस सोच को छोड़ देना चाहिए कि हम ही श्रेष्ठ यानी सुप्रीम है और हमारा ही रास्ता सही है, बाकी लोगों का गलत। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना हरगिज नहीं भूलें। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में।